आज हम बात करेंगे model verb should के बार जैसा कि आप जानते है model verb helping verb ही है लेकिन English grammar में उनका उपयोग अलग तरीके से होता है तो ये है should, should का मतलब है कुछ करना चाहिए क्या करना चाहिए तो should का अकेला मिनिंग नहीं निकलता है उसके साथ जब main verb मुख्यक्रिया पद सामिल होता है तो उसका पुरा अर्थ निकलता है जैसे कि should eat यहाँ eat main verb है should eat यानि खाना चाहिए मतलब modal verb should के साथ हमेशा कोई न कोई main verb यानि वीवन सामिल होता ही है तभी उसका अर्थ निकलता है जैसे कि should work यानि काम करना चाहिए शूड गिव यानि देना चाहिए शूड वोट यानि मत्दान करना चाहिए तो एक बात आप हमेशा याद रखे कि सब modal verb helping verb ही है लेकिन वाक्य में उनका काम दूसरे helping verb से अलग है पूरे इंगलिस grammar में should का उपयोग cool 3 tense में होता है पहला है present tense में अगर should का उपयोग present tense में हुआ है वर्तमान काल में हुआ है तो उसका उपयोग सला देने के लिए हुआ है जैसे कि एक उदाहरण है you should marry now आपको अब साधी करनी चाहिए तो यहां आप वर्तमान काल में किसी को साधी करने की सला दे रहे है तो जब should का उपयोग present tense में किसी को सला देने के लिए किया जाएगा तो उसके sentence structure ऐसा होगा पहले आएगा subject उसके बाद model वर शूड उसके बाद आएगा वीवन यानि क्रिया वर्त का पहला रूप उसे base form भी कहते हैं और उसके बाद object अगर आप इस वांक्या को negative बनाना चाहते हैं तो बहुत आसान है you should not marry now आपको अब साधी नहीं करनी चाहिए तो sentence structure में आपको should के पीछे not लिखना है और बन जाएगा negative sentence हाँ एक और बाद should not का contraction होता है shouldn't contraction यानि short form तो चलिए इस वांक्या को interrogative यानि प्रसनाथ वांक्या भी बनाते हैं तो वांक्या कुछ ऐसा होगा should you marry now आपको अब साधी करनी चाहिए तो प्रसनाथ वांक्या बनाने के लिए model verb should वांक्या में पहले आएगा उसके बाद होगा subject उसके बाद रहेगा main verb यानि वीवर्ण और उसके बाद object और last में question mark अब बात करते हैं सूड के दूसरे उप्योग के सूड का दूसरा उप्योग पूर्ण भुद्काल में किसी को सला देने के लिए होता है यानि perfect past tense में किसी को advice देना कैसे तो चलिए एक उदाहरन पढ़ते you should have married यानि आपको साधिक कर लेनी चाहिए थी यहाँ आप किसी को कुछ कर लेना चाहिए था भुद्काल में कुछ कर लेना चाहिए था यसी सलाह दे रहे हैं तो जब सूड का उप्योग भुद्काल में किसी को सलाह देने के लिए किया जाएगा तो उसका sentence structure ऐसा होगा पहले आयेगा subject उसके बाद model verb should उसके बाद helping verb have और उसके बाद v3 यानि क्रियापत का तीसरा रो मतलब should plus have plus v3 negative sentence कुछ ऐसा होगा you should not have married आपको साधिक नहीं कर लेनी चाहिए थी negative वांक्या का sentence structure होगा should के पिछे not लिखना यानि should not have married इसका interrogative sentence कुछ ऐसा बनेगा should you have married आपको साधिक करनी चाहिए थी तो interrogative sentence में पहले आएगा model verb should उसके बाद subject और फिर उसके बाद have plus v3 और last में question अब बात करते हैं सूड के तीसरे उप्योग की सूड का तीसरा उप्योग चालू वटमानकाल में किसी को सलाह देने के लिए होता है you should be doing a marriage आपको साधिक करते होने चाहिए यानि ऐसा भी कह सकते हैं आप साधिक कर रहे होने चाहिए इसका मतलब ये हुआ कि अभी इसी वक्त आपकी साधि होने की क्रिया चालू होनी चाहिए थी जो अभी तक चालू नहीं हुई है तो continue present tense में should का उप्योग जब करेंगे तो sentence structure ऐसा होगा पहले आएगा subject you उसके बाद model word should उसके बाद b plus v1 ing और अंत में object इस वाक्य का negative ऐसा बनेगा you should not be doing a marriage यानि आप साधी नहीं करते होने चाहिए अथवा आप साधी नहीं कर रहे होने चाहिए तो negative sentence structure में should के पिछे आएगा not उसके बाद b plus v1 ing यानि should not be doing और इसका interrogative sentence कुछ ऐसा बनेगा should you be doing a marriage आप साधी करते होने चाहिए अथवा आप साधी कर रहे होने चाहिए तो sentence structure कुछ ऐसा रहेगा पहले आएगा model word should उसके बाद subject उसके बाद b plus v1 ing और उसके बाद object और अंत में question mark तो ये था model verb should का upiop तीन अलग-अलग tense में इंग्लिस grammar के कई और भी वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को subscribe कर सकते हैं जन्यवाद कर, जाpse वां पांग कर सकते हैं पालगमक उढस बार गयाद कर सकते हैं कर और बाद